Internal trades की थ्री टाइप्स हैं। सबसे पहले मैं आपको बताने जा रहा हूं on the basis of relationship. Relationship के अंदर अगर हम टॉपिक डिस्कस करें तो हमारे पास दो टाइप का Internal Trade होता है। एक तो होता है डायरेक्ट ट्रेड और दूसरा होता है इनडायरेक्ट ट्रेड। क्या Relationship के बेस पर या तो हम डायरेक्ट ट्रेड करते हैं या इनडायरेक्ट ट्रेड करते हैं। अब ये दोनों टॉपिक समझने से पहले हमको ये समझ लेना जरूरी है कि एक कस्टमर तक गुड्स पहुंचती कैसे हैं। रियलिटी में मान लो कोई प्रोड्यूसर है, मतलब कोई फैक्ट्री का बंदा है जिसने फैक्ट्री चला रखी है, वो बंदा क्या कर रहा है, गुड्स की मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है। तो वो बंदा क्या करता है, अपनी गुड्स को होलसेलर तक पहुंचाता है, होलसेलर आगे रिटेलर तक पहुंचाता है और फिर वो गुड्स आगे कहां पहुंचती हैं, कस्टमर तक पहुंचती हैं, कंज्यूमर तक पहुंचती हैं। रियलिटी में होता तो यही है, प्रोडक्शन हुआ, होलसेलर के पास गया, रिटेलर के पास गया, फिर आगे गुड्स किसके पास पहुंच गई, कंज्यूमर के पास पहुंच गई। पर हम सबसे पहले क्या डिस्कस करने जा रहे हैं, डायरेक्ट ट्रेड क्या होता है। डायरेक्ट ट्रेड में क्या होने वाला है, गुड्स डायरेक्टली कंज्यूमर के पास जाने वाली है। गुड्स डायरेक्टली कहां जाने वाली है, कंज्यूमर के पास, कस्टमर के पास जाने वाली है। मतलब प्रोड्यूसर होलसेलर को गुड्स नहीं देने वाला, ना रिटेलर को देने वाला, सीधा कहां देने वाला है, कंज्यूमर को देने वाला है। तो अगर गुड्स सीधा प्रोड्यूसर से कंज्यूमर तक पहुंच जाती है, इसी को हम बोलते हैं डायरेक्ट ट्रेड। क्या हिंदी में प्रत्यक्ष व्यापार। अब बात आती है कि डायरेक्ट ट्रेड करने के क्या बेनिफिट हैं। डायरेक्ट ट्रेड करने के बेनिफिट्स भी बहुत होते हैं। पहली बात, प्रोड्यूसर जब कस्टमर को सीधा प्रोडक्ट पहुंचा रहा है तो आप देखो ओरिजिनल प्रोडक्ट पहुंचने वाला है। कौन सा? ओरिजिनल। क्योंकि यहां पर गुड्स देता तो हो सकता कि ये लोग मिलावट कर सकते थे या यहां पर गड़बड़ हो जाती, तो यहां पर तो प्रोडक्ट गड़बड़ होने वाली थी, यहां तक प्रोडक्ट गड़बड़ वाला पहुंचने वाला था, मिलावट वाला। पर यहां पर क्या हुआ, डायरेक्ट प्रोडक्ट किसके पास चला गया, कंज्यूमर के पास चला गया। तो मिलावट की तो समस्या ही खत्म हो गई, प्रोडक्ट ओरिजिनल जाने वाला है। जो प्रॉफिट इन लोगों को मिलने वाला था वो प्रॉफिट अब डायरेक्ट इसको मिलने वाला है, क्योंकि यहां से यहां जाता, फिर वो प्रोडक्ट यहां जाता, फिर वहां पहुंचता, तो बीच में ही तो ये लोग पैसा खाने के लिए बैठे हैं ना। पर अब क्या हुआ, प्रॉफिट का जो बेनिफिट है वो डायरेक्टली कस्टमर को भी मिल जाता है। ये हम सेकंड बेनिफिट कह सकते हैं। फिर जो गुड्स है वो लोअर प्राइसेस पे अवेलेबल हो जाती हैं। मान लो हंड्रेड का प्रोडक्ट था, यहां पर वन ट्वेंटी में जाता, फिर वन थर्टी में जाता, फिर ये वन फिफ्टी में पहुंचने वाला था। अब क्या हुआ, इसने सीधा कस्टमर को गुड्स पहुंचा दी, तो ये डायरेक्ट प्रोडक्ट इसको मिल गया वन ट्वेंटी के अंदर, तो अल्टीमेटली थर्टी रुपीज का प्रॉफिट भी इसको अवेलेबल हो गया और दूसरा इसको प्रोडक्ट कम रेट में अवेलेबल हो गया।
आपको यहां बात ध्यान से देखनी होगी, जब जब हम डायरेक्टली फैक्ट्री से कुछ प्रोडक्ट परचेज करते हैं या प्रोड्यूसर से प्रोडक्ट परचेज करते हैं तो हमको कम रेट पे करना होता है। यहां पर भी ऐसा ही हुआ है, क्योंकि कस्टमर क्या कर रहा है, इस प्रोड्यूसर से डायरेक्ट प्रोडक्ट परचेज कर रहा है, तो अल्टीमेटली हमको प्राइस कम पे करना होगा और इसका अल्टीमेटली बेनिफिट किसको मिलने वाला है, कस्टमर को मिलने वाला है। और फोर्थ बेनिफिट क्या है? फोर्थ बेनिफिट प्रोड्यूसर के लिए है। प्रोड्यूसर को कैश सेल का बेनिफिट मिल जाता है। अदरवाइज क्या होता है रियलिटी में, ये बंदा क्या करेगा, इसको उधार बेचेगा, ये आगे उधार बेचेगा, फिर उसको नकद मिलने वाला है, उसको पैसा बहुत टाइम के बाद मिलता है। पर यहां पर डायरेक्ट ट्रेड में क्या हुआ, इसने प्रोडक्ट इसको सीधा बेच दिया, तो कस्टमर क्या करेगा, उसको कैश में ही पेमेंट करने वाला है। क्योंकि अगर प्रोड्यूसर होलसेलर रिटेलर वाला रास्ता तय करता तो उसको उधार में गुड्स उनको सेल करनी होती, पर यहां पर इसने कस्टमर को सीधा प्रोडक्ट सेल करके कैश हासिल कर लिया है। फिफ्थ बेनिफिट क्या है, कभी-कभी क्या होता है कि होलसेलर या रिटेलर कंज्यूमर को यह शो करते हैं कि हमारे पास गोडाउन में प्रोडक्ट ही अवेलेबल नहीं है, माल की कमी पैदा कर देते हैं, बनावटी कमी पैदा कर देते हैं। गोडाउन में प्रोडक्ट रखा रहता है और कस्टमर को क्या शो कर देते हैं कि हमारे पास प्रोडक्ट नहीं है। ऐसा क्यों करते हैं, ये बात भी समझनी होगी। होलसेलर को पता होता है कि दो महीने के बाद प्रोडक्ट का रेट बढ़ने वाला है, तो वो क्या करेगा, कस्टमर को हाई रेट में सेल करेगा। इसलिए होलसेलर या रिटेलर क्या करते हैं, गोडाउन में प्रोडक्ट पड़ा रहने देते हैं और आने वाले दो तीन महीने के बाद कस्टमर को बेच देंगे प्रोडक्ट हाई रेट में। तो कभी-कभी ये लोग क्या करते हैं, क्या पैदा कर देते हैं, बनावटी कमी। पर यहां पर तो हम डायरेक्ट ट्रेड की बात कर रहे हैं, प्रोडक्ट सीधा कस्टमर तक जा रहा है, तो बनावटी कमी पैदा नहीं होने वाली, गोडाउन के अंदर प्रोडक्ट नहीं बचा रहेगा, कस्टमर सीधा प्रोडक्ट प्रोड्यूसर से हासिल कर सकता है। तो ये डायरेक्ट ट्रेड का Meaning हो गया और डायरेक्ट ट्रेड का हमने एडवांटेजेस भी डिस्कस कर लिया। अब हम चलते हैं इनडायरेक्ट ट्रेड की ओर। इनडायरेक्ट ट्रेड में क्या हो सकता है? इनडायरेक्ट ट्रेड में प्रोड्यूसर पहले क्या करेगा, होलसेलर को सेल करेगा, फिर ये रिटेलर को सेल करेगा और रिटेलर कंज्यूमर को सेल करेगा। तो ये पहला तरीका है थ्रू होलसेलर। इनडायरेक्ट ट्रेड के अंदर हम जो गुड्स सेल करते हैं होलसेलर के थ्रू सेल कर सकते हैं। अब थ्रू रिटेलर भी हो सकता है। मान लीजिए प्रोड्यूसर ने गुड्स पहले रिटेलर को सेल की और रिटेलर ने किसको सेल की, कंज्यूमर को सेल की। तो ये कह सकते हैं sale of goods through retailer, इसने रिटेलर को देन आगे कंज्यूमर को। अब थर्ड भी है, इनडायरेक्ट ट्रेड के अंदर थर्ड भी है थ्रू एजेंट। अब इसमें क्या करेगा प्रोड्यूसर, एजेंट को बीच में रखेगा, एजेंट को गुड्स देने वाला है और गुड्स किसके पास जाने वाली है, कंज्यूमर के पास जाने वाली है। तो इनडायरेक्ट ट्रेड के अंदर थ्री टेक्निक्स हो गई, हमने गुड्स सेल की है या तो होलसेलर के थ्रू या रिटेलर के थ्रू या फिर हमने एजेंट्स के थ्रू।
अब हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर। ये internal trade on the basis of levels. Levels के बेसिस पर Internal Trade कैसे होता होगा? Levels के बेसिस पर अगर हम बात करें तो ये होता है लोकल लेवल या स्टेट लेवल या हम कह सकते हैं नेशनल लेवल। सबसे पहले हम बात करते हैं लोकल लेवल ट्रेड। अगर कोई भी ट्रेड एक ही शहर के अंदर होता है, एक ही शहर के अंदर होता है, या लोकल हमने गांवों में करना है या एक शहर के आसपास के गांवों के साथ हम ट्रेड कर रहे हैं, तो इसको हम कह सकते हैं local level trade. Local level trade में क्या होता है, जैसे ताजे फल, दूध, सब्जियां, ये चीजें हम ट्रेडिंग में रखते हैं। अब हम बात करते हैं कि स्टेट लेवल ट्रेड क्या होता है। जब trade within the boundary of a state, एक स्टेट की बाउंड्री के अंदर ही अगर ट्रेड हो रहा है तो उसको हम कहेंगे स्टेट लेवल ट्रेड। मतलब पंजाब के अंदर अंदर ही वो लोग आपस में ट्रेड कर रहे हैं, पंजाब के अंदर के जितनी भी डिस्ट्रिक्ट है या सिटीज हैं या गांव हैं, वो लोग आपस में ही ट्रेड कर रहे हैं, तो उसको हम कह सकते हैं स्टेट लेवल ट्रेड। मतलब स्टेट लेवल ट्रेड में क्या हो रहा है, स्टेट के अंदर अंदर Business चल रहा है, स्टेट के अंदर अंदर ट्रेड हो रहा है। तो इस टाइप के ट्रेड के अंदर हम क्या क्या ट्रेडिंग में लाते हैं, अनाज हो गई, दालें हो गई, बर्तन हो गए, ये एग्जाम्पल आपकी बुक्स में भी दिए हुए हैं। नेक्स्ट है नेशनल लेवल ट्रेड। जब सारी स्टेट्स आपस में ट्रेडिंग करती हैं, स्टेट एक स्टेट से दूसरी स्टेट में गुड्स आसानी से आ जा सकती है, वो चाहे गुड्स है या सर्विसेज है, उसको हम बोलते हैं national level trade. National level trade में जैसे चीनी है, कपड़ा है, मशीनरी है, बड़ी बड़ी चीजें होती हैं, ये आपस में Business में लेन देन होते रहते हैं। तो Levels के बेस पर हमने थ्री टॉपिक डिस्कस किए, local level, state level and national level. अब हम चलते हैं internal trade on the basis of quantity. Quantity के बेस पर कैसे हो सकता है? Quantity के बेस पर हम कह सकते हैं या तो वो होलसेल ट्रेड है या वो रिटेल ट्रेड है। आपने होलसेलर्स को देखा होगा, होलसेलर क्या करते हैं, जिसको हम थोक विक्रेता भी बोलते हैं, ये होलसेलर क्या करते हैं, होलसेलर क्या करते हैं, प्रोड्यूसर से, फैक्ट्री वालों से क्या करते हैं, बहुत बड़ी मात्रा में प्रोडक्ट खरीद लेते हैं एक साथ, और फिर क्या अलग अलग रिटेलर्स को सेल करने में लगे रहते हैं। तो होलसेल ट्रेड कौन सा हुआ, जो बड़ी मात्रा में गुड्स को परचेज करते हैं और थोड़ी थोड़ी मात्रा में आगे रिटेलर्स को सेल करते रहते हैं, दैट इज होलसेल ट्रेड. अब बात करते हैं कि रिटेल ट्रेड क्या होता है। रिटेल ट्रेड के अंदर ये लोग क्या करते हैं, जैसे आपने घर के आसपास छोटी छोटी दुकानें देखी होंगी, किराने की दुकान, कन्फेक्शनरी की दुकान, इन दुकानों के अंदर आपको बहुत सारी आइटम्स मिल जाएंगी।
200, 300, 400 आइटम्स भी मिल जाएंगी, पर थोड़ी थोड़ी Quantity में मिलेंगी। ये होते हैं रिटेलर्स। ये रिटेलर्स क्या करते हैं, थोड़ी Quantity उस होलसेलर से ले ली, थोड़ी सी Quantity उस होलसेलर से, थोड़ी सी Quantity उस होलसेलर से, चीनी इससे ले ली, दाल इससे ले ली, है ना, जंक फूड का प्रोडक्ट इससे ले लिया, ये ये क्वालिटी इससे ले ली, ये प्रोडक्ट उससे ले लिया। तो रिटेलर्स क्या करते हैं, प्रोड्यूसर से प्रोडक्ट नहीं खरीदते, किससे खरीदते हैं, होलसेलर से। थोड़ी थोड़ी Quantity में प्रोडक्ट खरीदते हैं और किसको सेल करते हैं, कंज्यूमर्स को सेल करते हैं। तो हमने क्या देखा, Quantity के बेस पर दो टाइप के Internal Trade होते हैं, that is wholesale trade and the retail trade.